हाई दोस्तों मैं हूँ आपके साथ अन्वी सूद आपका स्वागत है हमारे चैनल में बिग बॉस में नजर आए तहसीन पुनावाला सोशल मीजिया पर मोधी सरकार पर जम कर निशाना साथ रहे हैं बीते दिन उनने महात्मा गांधी के हत्यारे नाथुराम गोर्से के देशफ़क बताने वाली बीचेपी सांसत प्रग्या सिंग ठाकूर के खिलाब विरोध प्रदर्शन किया था उनके प्रदर्शन के लिए पुलिस नोंने हिरासत में भी ले लिया था वहीं अब तहसीन पुनावाला का एक ठ्वीट खुब सुर्खियों बटो रहा है अपने ठ्वीट में तहसीन पुनावाला ने भारत के प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी को लेकर बात की है साथी मोदी से उनके 15 लाग रुपे लोटाने की भी बात कहीं तहसीन पुनावाला ने अपने ट्वीट में पीम नरेंदर मोदी को लिखा मुझे अपनी पत्नी के लिए महंगे बैग और कपड़े खरीदना काफी पसंद है अगर मोदी जी मेरे 15 लाग रुपे लोटाते हैं तो मैं और भी कई चीज़े खरीद सकता हूँ बता दें कि तहसीन पुनावाले के इस ट्वीट पर लोग खुब रियक्शन्स दे रहे हैं इसके अलावा बिग बॉस के एक्स कंटेस्टेंट के और ट्वीट ने खुब सुर्ख्या मटोरी दरसल एक सोचल मीडिया यूजर ने मोदी के खिलाफ बोलने पर उन्हें जॉबलेस कहकर उनकी वाट लगा दी वहीं यूजर का जवाब देते हुए तहसीन पुनावाला ने लिखा नाम केवल में ही नहीं बलकि पूरा राश्ट्र ही बिरोजगार है वो भी केवल जीनियस नरेंदर मोदी चिकीन नित्ती की वज़ा से तो देखा आपने इन दिनों तहसीन पुनावाला किसी ना किसी मुद्दे को लेकर पिये मोदी पर निशाना साथते ही रहते हैं हाला कि मोदी की खिलाफ बोलकर वो कहीं बार फ्रोल भी हो चुके हैं वैसे आपको बता दें कि तहसीन पुनावाला हाली में टीवी रियाल्टी शो बिग बॉस में नजर आये थे बिग बॉस में एंट्री से पहले तेहसीन पुनावाला ने शो को जीतने का दावा भी किया था लेकिन वो पहले हफते में ही घर से बाहर हो गे तेहसीन पुनावाला की बिग बॉस में आसिम रियास के साथ जम कर कहा सुनी हुई थी हाला कि वो शो में अपना कोई भी असर छोड़ने में काम्याद नहीं हुए वैसे तहसीम पुनावाला के मोधी को लेकर किये स्ट्वीट पाई आप क्या क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं